हरियाणा में विधानसभा चुनाव जो है प्रचार बड़ी तेज़ों पर है और लगातार उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की जा रही है। अगर उम्मीदवारों की बात की जाती है तो हरियाणा में एक चीज़ बड़ी आम देखने को मिलती है कि खिलाड़ी भी अपना जो है किस्मत आजमाते हैं। वो खिलाड़ी जो जो अखाड़े में तो दम खम दिखाते ही हैं और अखाड़े से वो कई बड़े नाम अपने रोशन करते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं और राजनीति में आकर भी उन्होंने इस पिच पर भी कई जो है दम दिखाया। अगर 1970 की बात की जाए तो सबसे पहले जो शुरुआत जो है 1970 में बॉक्सिंग रिंग से लेकर, बॉक्सिंग रिंग के पिच से लेकर राजनीति के पिच में खूब चले, कई बार विधायक रहे, सांसद रहे, मंत्री रहे। चौधरी वीरेंद्र सिंह 1970 में उन्होंने जो है अपनी शुरुआत की थी, राजनीति में वो पहुँचे और तकरीबन पाँच बार विधायक जो हैं वो तकरीबन पाँच बार विधायक रहे हैं और मंत्री भी रहे हैं और राजनीति में एक बड़ा नाम जो है उन्होंने कमाया। 1970 में बॉक्सिंग की रिंग से उन्होंने राजनीति की शुरुआत करी और लगातार वो राजनीति में अपना परचम लहराते गए। इसलिए भी हम जिक्र कर रहे हैं राजनीति में खिलाड़ी, क्योंकि vinesh phogat को अभी हाल ही में कांग्रेस की तरफ से टिकट दी गई है और जिस तरीके से पिछले समय में vinesh phogat की तरफ से एक आंदोलन जो शुरू किया गया था सभी खिलाड़ियों की तरफ से बृजभूषण के खिलाफ, वो भी जग जाहिर है। और उसके बाद विनेश ओलंपिक्स में जाती है, जो चीज़ें होती कुछ वेट के कारण वो वहाँ से जो है उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, लेकिन उसके बाद कांग्रेस की तरफ से, चाहे आम आदमी पार्टी की बात की जाए, हर पार्टी की तरफ से कोशिश ये की जाती है कि vinesh phogat को टिकट दी जाए। vinesh phogat व बजरंग पुनिया कांग्रेस का दामन थोड़ी ही दिन पहले थाम थे, जिसके बाद एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में खिलाड़ियों का नाम चर्चा में आ जाता है। बेशक 1970 में जो है वो वीरेंद्र चौधरी चौधरी वीरेंद्र सिंह से शुरुआत होती है, हालांकि वो बहुत नाम जो है करते हैं। संदीप सिंह भाजपा सरकार में भी केंद्र जो है कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं और हालांकि बाद में उन्होंने उस पद को छोड़ दिया था। और उसी तरीके से vinesh phogat के चाहे दंगल गर्ल की बात की जाए, तमाम ऐसे नाम हैं जिन्होंने अपनी किस्मत जो है वो राजनीति में आजमाई। अगर इन किस्मत आजमाई, अगर उनके नामों का जिक्र किया जाए तो आपको बताना चाहेंगे चौधरी वीरेंद्र सिंह से लेकर कृष्ण मूर्ति हुड्डा, संदीप सिंह, babita phogat, vijender singh, vinesh phogat जो अभी हाल ही में आई है और बजरंग पुनिया को एक बड़ी जिम्मेदारी है वो दी गई है। Yogeshwar Dutt से लेकर हर किसी ने राजनीति में अपना परचम लहराया। हालांकि इस राजनीति की बात की जाए, कुछ तो हिट रहे, कुछ ने राजनीति छोड़ दी, लेकिन वो पार्टी में ज़रूर रहे, लेकिन मेन जो उनका मकसद रहा है वो ज़रूर कहीं ना कहीं खेलों में रहा।
मैम अच्छी बात है, किसी को मौका मिले तो उस लाइन में भी जाना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
और एक गेम है कोई मतलब एज तक ही हम कर सकते हैं, उसके बाद अच्छी बात है राजनीति में जाए और स्पोर्ट्स को थोड़ा बढ़ावा दे।
हम्म।
कोई गलत बात नहीं है मैम।
vinesh phogat को लेकर के सवाल खड़े करे राजनीतिक पार्टियां, आपको एज अ खिलाड़ी आप क्या समझते हैं कि खिलाड़ी का क्या मन होता है, वो किसी पार्टी में क्या सोच के ज्वाइन कर सकता है, अगर आपको कल को कोई मौका मिलता है तो?
मैम जो विनेश ने डिसीजन लिया वो बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म
देखा जाए तो मतलब वो वहाँ पर खेलने गई ओलंपिक में, वो वेट के कारण रह गई, तो गेम तो पूरी ज़िंदगी साथ नहीं दे सकता।
हम्म
कल ने क्या पता वो जीते और स्पोर्ट्स के लिए कुछ अच्छा करे।
हम्म
अच्छा यस
विधायक बन जाए। आपने कभी सोचा है जाने के लिए राजनीति में अगर मौका मिलता है तो?
मैम देख मैम मौका मिलेगा तो मतलब कोई मना नहीं करता।
नेशनल प्लेयर हैं आप भी। जो है ये देखा गया है कि राजनीति में हरियाणा में जो खिलाड़ी हैं वो काफ़ी आते हैं। जिस तरीके से भी हाल ही में vinesh phogat और बजरंग पुनिया को, जिसको एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है और vinesh phogat को टिकट जो है वो इस समय कांग्रेस की तरफ से दी गई है, कहीं ना कहीं अब सबकी नज़र इसके ऊपर है। और क्यास ये भी लगाए जा रहे हैं कि अगर कांग्रेस की सरकार में vinesh phogat जीत हासिल कर लेती है और हरियाणा में कांग्रेस सरकार बनती है तो कहीं ना कहीं vinesh phogat को खेल मंत्री भी बनाया जा सकता है। ये अभी सिर्फ जो है अटकलें हैं, ये कहा जा रहा है, क्योंकि अभी तो विधानसभा चुनाव के जो नतीजे हैं वो 8 अक्टूबर को आने हैं। हर पार्टी की तरफ से दम ठोका जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं हरियाणा की राजनीति में खिलाड़ियों का बड़ा अहम रोल रहा है।
देखिए, मैं तो ये सोचता हूँ अमन कि vinesh phogat का राजनीति में आना संयोग नहीं है। जिस ढंग से उसको प्रताड़ित किया गया, जिस ढंग से उसने यौन शोषण के आरोप लगाए ब्रजभूषण शरण सिंह, मैंने पहली बार देखा है कि किसी फेडरेशन का अध्यक्ष इस बात पे खुश हो रहा है कि हिंदुस्तान के खिलाड़ी को स्वर्ण पदक नहीं मिला, वो फाइनल नहीं खेल पाई। हमेशा फेडरेशन का जो चेयरमैन है वो ये चाहता है कि उसके खिलाड़ी देश दुनिया में नाम कमाएं, हरियाणा का नाम हो, उनकी फेडरेशन का नाम हो, उनके किए हुए काम को लोग याद रखें। लेकिन मैं देख रहा था जैसे ही vinesh phogat कांग्रेस में शामिल हुई, उनको टिकट मिला, ब्रजभूषण शरण सिंह ने वही पुरानी लाइन पकड़ी कि ये राजनीति थी। हम तो पहले भी कहते थे कि वो कांग्रेस में जाएंगे, ये जो षड्यंत्र है कांग्रेस का किया हुआ है। अच्छे खिलाड़ियों को, अच्छे लोगों को राजनीति में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? हम कहते हैं आना चाहिए। राजनीति में अच्छे लोग आएंगे तो राजनीति का स्वरूप सुधरेगा।
तो इस तरीके से vinesh phogat को टिकट मिलने के बाद और भी ज़्यादा जो है ये कयास लाए लगाए जा रही थी कि भाजपा के साथ जो पुराने समय से खिलाड़ी जो जुड़े हुए हैं, जिनको पहले जो है पार्टी अपना विश्वास जता चुकी है, शायद उनको टिकट मिल सकती है। लेकिन अभी हालांकि भाजपा की तरफ से सिक्सटी सेवन जो सीटें अनाउंस की गई, अभी बाकी सीटें आनी बाकी है। देखना बड़ा अहम रहेगा जो खिलाड़ी इस बार अपनी किस्मत आजमाने जा रहे हैं, क्या वो इस बार सियासी पिच पे कितना दम ठोकते हैं। कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से TV9 के लिए अमनप्रीत कौर।